हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। अभी SSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर दो नोटिस आए हैं, एक जूनियर इंजीनियर एग्जाम से रिलेटेड है और एक SSC CGL 2019 tier 3 exam से रिलेटेड है। तो मैं उस नोटिस को एक्सप्लेन करूंगा और आपको कुछ इनपुट्स दूंगा, नोटिफिकेशन से मैच करने की कोशिश करेंगे जो नोटिस आया है। पहले नोटिस देख लेते हैं। नोटिस में क्या लिखा है यहाँ पे, जो टीयर 3 एग्जामिनेशन होगा ये आपका पेन एंड पेपर मोड होता है, ठीक है। आप इसे इंग्लिश या हिंदी में दे सकते हो। अच्छा, अगर हम बात करें यहाँ पे एस्से राइटिंग भी पूछा जा सकता है आपसे, प्रेसाइज राइटिंग भी, लेटर राइटिंग भी और एप्लीकेशन राइटिंग भी, ठीक है। तो सारी चीज़ें प्रिसाइज और एप्लीकेशन को भी आप ट्राई करके जाना, नोटिस भी करके जाना। हो सकता है एग्जाम में नोटिस पूछ लिया जाए, अलग से नोटिस निकाल के SSC ने ये चीज़ें बताई हैं। अभी तक तो एस्से और लेटर ही आता आया है, लेकिन आप इन सब के भी फॉर्मेट्स जरूर पढ़ के जाना, एक दो प्रैक्टिस करके जाना, जिससे कि अगर कुछ और आ गया लेटर की जगह अगली बार तो कोई भी दिक्कत आपको ना आए। एस्से तो मेरे ख्याल से आएगा आएगा, एस्से के साथ एक चीज़ चेंज कर सकते हैं, लेटर की जगह एप्लीकेशन भी दे सकते हैं या प्रिसाइज राइटिंग या नोट राइटिंग कुछ भी पूछा जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें कवर करके चलना, ठीक है। ये नॉर्मल चीज़ें हैं जो हर बार ही होती है। मैक्सिमम मार्क्स आपका 100 नंबर का पेपर होता है, 60 मिनट में आपको पेपर देना होता है। आप इस नोटिस को आगे बढ़ो, ठीक है। ये आपको जो ऑफिशियल नोटिस था उसी से लिया गया है। आप देखोगे यहाँ पे जो टीयर 3 एग्जामिनेशन होगा वो आप इंग्लिश और हिंदी में दे सकते हो, ठीक है। अगर आपने आधा पेपर इंग्लिश में लिखा, आधा पेपर हिंदी में लिखा तो आपको 0 नंबर मिलेंगे। आगे कहता है आपको यहाँ पे करेक्ट रोल नंबर लिखना है, ठीक है, और जो प्रिस्क्राइब्ड प्लेस है वहीं पे लिखना है आंसर बुकलेट पे, ठीक है। आपको अपना सिग्नेचर भी करना है और लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन भी लगाना है रेलिवेंट कॉलम्स के अंदर। अगर इनमें से कोई भी चीज़ मिसिंग होगी, अगर आपने रोल नंबर नहीं लिखा तो भी आपके मार्क्स 0 होंगे, आपकी कॉपी वैलिडेट नहीं की जाएगी। सिग्नेचर मिसिंग होगा तब भी 0 नंबर और लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन होगा तब भी 0 नंबर। आरटीआई से मैंने बताया था आपको कि 2018 में भी 702 कैंडिडेट्स फेल हो गए हैं इस वजह से, क्योंकि किसी ने लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन नहीं लगाया था, किसी ने किसी सिग्नेचर मिसिंग थे, किसी का रोल नंबर ठीक नहीं था और किसी को ufm भी मिला था, ठीक है। ufm नेम वाली कॉपी भी दिखाई थी मैंने, किस तरह से ufm नेम होता है। आपने गलत नाम लिख दिया तो आपको 0 नंबर दे दिए जाते हैं उसके अंदर, राइट। और यहाँ पे आप लास्ट इंस्ट्रक्शन इंपॉर्टेंट है, candidates are strictly advised not to write any personal identity, that is आपको जो आंसर शीट है ना उसके अंदर ना ही अपना नाम, roll number, phone number, address कुछ भी नहीं लिखना आंसर बुकलेट के अंदर। अब हुआ क्या था, जो डिस्क्रिप्टिव की कॉपी आपको एग्जाम टाइम में मिली थी cgl 2018 के टाइम पे, या फिर अगर हम बात करें chsl 2018 के टाइम में, वो डिफरेंट थी किससे, जो cgl 2017 में कॉपी मिली थी। अब chsl 2018 में आप सभी लोगों को पता है ufm हुआ था और कॉपी में एक अलग चीज़ देखने को मिली थी यहाँ पे। वहाँ पे जब जो आपको आंसर बुकलेट मिली थी वहाँ पे पर्सनल आइडेंटिटी के ब्रैकेट में लिखा था रियल एंड इमेजिनरी, ठीक है। आप कोई भी रियल या इमेजिनरी इन्फॉर्मेशन ऐड करते हो लेटर या एस्से के अंदर तो आपको वहाँ पे 0 मार्क्स दे दिए जाएंगे। काफ़ी लोगों को ufm दिया था chsl में, जो कि फाइनली हट गया। अभी cgl और chsl में इमेजिनरी ufm नहीं हुआ कि अगर आप किसी ने अपनी पर्सनल आइडेंटिटी अंदर लिख दिया तो उसे 0 नंबर मिले, किसी ने अपना नाम लिख दिया या किसी और का नाम लिख दिया उसे 0 नंबर मिले हैं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि आपने कोई एड्रेस में एक्स वाई जेड लिख दिया तो आपको 0 नंबर दे दिया गया, पिन कोड में एक्स एक्स कुछ करके आपने पिन कोड लिख दिया 1100XX, तो इसमें आपको जीरो नंबर दे दिया। ऐसा नहीं हुआ, ना ही अब chsl में हुआ, ना ही cgl में हुआ। लेकिन cgl 2019 एस्पिरेंट्स के लिए फिर भी मैं कह रहा हूँ, आप कोई भी पर्सनल आइडेंटिटी बिल्कुल भी मत लिखना, ना ही imaginary identity X Y Z one two three address वगैरह में कुछ भी अपने आप ऐड मत करना। हो सकता है ssc का दोबारा से दिमाग घूमे और आपको जीरो नंबर दे दे। बाकी ये नोटिस ssc ने पिछले साल तो ऐसा कोई नोटिस आया नहीं था, लेकिन इन्होंने इस बार अलग से नोटिस निकाल के बताया बच्चों को, जिससे बच्चे इस चीज़ पे ध्यान दें और एग्जाम में गलती ना करें। लेकिन इस नोटिस में भी रियल और इमेजिनरी वर्ड मिसिंग है। एक बार नोटिस देख लेते हैं। SSC CGL 2019 का नोटिफिकेशन है, बिल्कुल सेम चीज़ SSC CGL 2019 के नोटिफिकेशन की है, वही चीज़ आज के नोटिस में दे रखी है। ठीक है, यहाँ पे भी आपको कोई भी अपनी पर्सनल आइडेंटिटी नहीं लिखनी। ठीक, cgl, chsl 2018 और chsl 2019 के नोटिफिकेशन में भी आपको पता है cgl का tier 3 और chsl का टीयर 2 बिल्कुल सेम होता है। इसमें भी बिल्कुल सेम ही चीज़ लिखी है, candidates are strictly advised not to write any personal identity. यहाँ पे रियल और इमेजिनरी वर्ड कोई भी मेंशन नहीं है, लेकिन जो आपको डिस्क्रिप्टिव कॉपी मिली थी, चाहे वो chsl 2018 हो चाहे वो cgl 2018 हो, उसमें यहाँ पे लिखा था रियल और इमेजिनरी। ssc ने अब दोबारा अपडेटेड नोटिस डाला, उसमें भी रियल और इमेजिनरी वर्ड मिसिंग है, राइट। तो यहाँ पे लेकिन जो आपको डिस्क्रिप्टिव कॉपी मिलेगी उसमें रियल और इमेजिनरी वर्ड लिखा हो सकता है, और अगर उसमें रियल और इमेजिनरी वर्ड लिखा है तो सीधी सी बात है, अगर आप ऐसे कुछ भी एड्रेस लिखोगे और उसके बाद में चाहे काट भी दोगे तब भी आपकी हो सकता है कॉपी वैलिडेट ना की जाए, जैसे chsl 2018 में हुआ था। ऑल्दो उन्हें वन टाइम एग्जाम्पशन दे दिया गया था, cgl में भी अभी ufm नहीं हुआ उस तरीके का इमेजिनरी ufm जिसमें आपने इमेजिनरी एड्रेस डाल दिया तो जीरो नंबर, ऐसा cgl में भी नहीं हुआ और mts टीयर 2 में भी नहीं होगा, जिसका रिजल्ट जल्द ही आने वाला है, राइट। लेकिन आप लोग सचेत रहना, हो सकता है कॉपी जो आपको मिले अगेन यही वाली कॉपी मिले और उस बार ssc आपका ufm कर दे। मुझे थोड़ी सी उम्मीद कम है कि इमेजिनरी ufm नहीं लगाएंगे वो आगे भी, क्योंकि ये बिल्कुल ही बेसलेस चीज़ थी, तो आगे भी हो सकता है ufm ना हो। लेकिन आप लोग सचेत रहना, कोई भी गलती मत करना, क्योंकि पता चले कि कुछ लोगों ने इमेजिनरी एड्रेस लिख दिया और उन्हें जीरो नंबर दे दिया, फिर उनकी कोई सुनवाई नहीं होगी। ठीक, तो ध्यान रखना इस चीज़ का, जब आपको डिस्क्रिप्टिव कॉपी मिलेगी यहाँ पे रियल और इमेजिनरी लिखा है, कुछ भी आपको वहाँ पे ऐड नहीं करना। ऑल्दो जो अभी नोटिस है उन्होंने उसमें भी रियल और इमेजिनरी नहीं डाला, लेकिन आपके एग्जाम में रियल और इमेजिनरी लिखी आ सकती है सीट के अंदर, तो कोई भी इमेजिनरी एड्रेस आपको नहीं ना, कोई भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको अपने एंड से ऐड नहीं करनी। ठीक है, ध्यान रखना, ufm फिर से हो सकता है, अभी नहीं हुआ लेकिन हो सकता है। जूनियर इंजीनियर के लिए जो नोटिस आया था वो एक बार देख लो यहाँ पे, कि यही कहा गया है कि आप टाइम से पहले अपना फॉर्म सबमिट कर दो, क्योंकि लास्ट डेट पे करोगे तो सर्वर इशू रहता है, ठीक है, आपको फॉर्म सबमिट करने में दिक्कत आ सकती है। ये आरटीआई का रिप्लाई जो मैंने आपको दिखाया था cgl 2018 में, मैंने कहा वैसे तो इमेजिनरी ufm नहीं हुआ लेकिन फिर भी ufm हुआ था। ठीक है, आपने अगर अपनी पर्सनल आइडेंटिटी लिखी है अंदर, जैसे मैंने कहा किसी ने गलती से अपना नाम लिख दिया लास्ट में, लेटर लिख रहे हो आप लास्ट में, मैंने मैंने गलती से वहाँ पे जो शिव शिवानी जो भी लिखना था उसकी जगह अगर मैंने लिख दिया होता शुभम, और उसके बाद चाहे मैं काट भी देता हूँ उसे, तो मुझे जीरो नंबर ही मिलते हैं। ठीक, तो इस चीज़ का ध्यान रखना, अपना नाम कहीं नहीं लिखना अंदर, फ़ोन नंबर एड्रेस कभी भी रियल तो लिखना ही नहीं है और इमेजिनरी भी नहीं लिखना, जो क्वेश्चन में दे रखा हो उस हिसाब से अपना ऐसे या लेटर लिखना। जो लेटर के अंदर जो भी चीज़ें हैं, लेटर के अंदर जो भी एड्रेस, उसके अलावा एड्रेस के अंदर कुछ भी चीज़ ऐड मत करना। जब वो कंटेक्स्ट लिख रहे होंगे उसके अंदर भी कोई भी आप फ़ोन नंबर या कुछ भी ऐसा मत ऐड करना, ठीक है, जिसकी वजह से आपको ufm मिले, ठीक है। इमेजिनरी नाम नहीं यूज करना, जैसे वेटर के लिए हमें लिखना था वहाँ पे, तो वहाँ पे हो सकता है इसी लोगों ने लिख दिया हो वेटर का नाम कि इस वेटर की वजह ने अच्छा व्यवहार नहीं किया या कुछ, लेकिन आपको ऐसा कुछ नहीं लिखना, ठीक है। कोई भी इमेजिनरी नाम कुछ भी ऐड नहीं करना उसके अंदर। ये cgl 2018 के अंदर जो लोग फेल हुए थे, देखो यहाँ पे आप देखोगे रोल नंबर जिन्होंने सही से नहीं लिखा था 37 लोग थे जिनकी कॉपी चेक नहीं हुई। लेफ्ट थंब इंप्रेशन की वजह से 2 लोग फेल हुए थे, मैंने आरटीआई से कॉपी भी दिखाई थी, मतलब जिसका स्कोर कार्ड था एक बंदे का तो मेरे पास ही आ गया था, उन्होंने अपना मार्कशीट दिखाई थी, उसमें एलटीआई की वजह से वो फेल हुए थे। रोल नंबर की वजह से मैंने दिखाया था, काफ़ी लोग फेल हुए। सिग्नेचर की बात करें, सिग्नेचर की वजह से 396 लोग फेल हुए हैं और ufm की वजह से भी 274 लोग फेल हुए हैं। ऑल्दो इमेजिनरी ufm नहीं लगा, लेकिन नॉर्मल ufm तो लगा था 2018 के अंदर भी, और ये हर साल ही लगता आया, 2017 में भी लगा था। तो इमेजिनरी जो दूसरा ufm है वो तो लग गई, इमेजिनरी का पता नहीं cgl 2019 में क्या पता लगाए या ना लगाए, लेकिन आप रिस्क मत लेना, ठीक है। मैं वही कह रहा हूँ, नोटिस को देख के ये ढीले मत पड़ जाना कि इमेजिनरी ufm आपको लगा सकते हैं यहाँ पे, उनकी नहीं लगाएंगे, ठीक है, लगा सकते हैं वो उनके ऊपर है। अगर हम बात करें unacademy पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं आप लोगों के लिए। कल एक फ्री स्पेशल क्लास है मेरी, ठीक है, 2 बजे होगी स्टार्ट, 2 अक्टूबर को। आज भी एक स्पेशल फ्री क्लास है Telegram चैनल पे मैंने डाल के बता ही दिया था। कल ट्रिग्नोमेट्रिक एंड हाइड्रोजन से कुछ अच्छे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। उसके बाद कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री फ्री स्पेशल क्लासेस में कराने का प्लान है मुझे पूरा, और बहुत सारी स्पेशल क्लासेस cgl मेंस के हिसाब से आ रखी हैं। ये वीडियोज आप देख सकते हो, इनकी पीडीएफ देख सकते हो, ठीक है। इनसे बाकी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आप लोगों को। और बाकी unacademy आपके लिए कुछ फ्री मॉक्स वगैरह लेके आ रहा है, ठीक है। ग्रुप स्टेज 1 होगा 23 अक्टूबर को, ग्रुप स्टेज 2 होगा 24 अक्टूबर को, और फिनाले होगा 30 अक्टूबर को, ठीक है। आपको प्राइजेस भी मिलेंगे। अगर हम बात करें ग्रुप स्टेज 1 ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा आपका, जिसमें 50 क्वेश्चन आएंगे, 30 मिनट दी जाएंगे, रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस का होगा, नेगेटिव मार्किंग भी होगी, ठीक है। जो रैंक 1 होगा उसे पच-, 5000 रुपये, रैंक 2 और 3 को 2500 रुपये, रैंक 4 और 5 को 1000 रुपये। ऐसे ही ग्रुप स्टेज 2 का है। और फिनाले की बात करें तो फिनाले में अगर रैंक 1 आते हो आप तो आपके 10,000 रुपये मिलेंगे, रैंक 2 और 3 को 5,000 और रैंक 4 और 5 को 2,000। तो काफ़ी अच्छे प्राइजेस हैं, फ्री टेस्ट हैं, दो एनालिसिस देखो कि कैसे हो रहा है, काफ़ी कुछ सीखने को भी मिलेगा और आपको अपनी लेवल भी पता चलेगा अगर आप फ्यूचर एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो cgl chsl की, ठीक है। वरना टाइम हो तो जाके जरूर देखो, चाहे मेंस या एस्पिरेंट हो, फिर भी मैथ्स वाला तो ट्राई कर ही सकते हो, मैथ्स और इंग्लिश वाला, ठीक है। तो ग्रुप स्टेज 2 तो cgl मेंस एस्पिरेंट्स भी दे सकते हैं, और ये वाला भी आप ट्राई कर सकते हो, ट्राई करने में क्या जा रहा है, ठीक है, 1 घंटे की तो बात है। बाकी unacademy ऐप इंस्टॉल करनी है आपको पता ही है, playstore पे जाके इंस्टॉल कर लोगे, लॉगिन कर लोगे, उसके बाद आप ये दे सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एनरोल का लिंक मिल जाएगा आपको यहाँ पे, इसमें एनरोल कैसे करना है, ठीक है, वहाँ से जाके एनरोल कर लेना है, जिससे कि जब भी स्टार्ट हो तो आपको पता चल जाए। और unacademy plus से किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो तो RB 10 कोड याद रखना है, जिससे कि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले, चाहे वो SSC एग्जाम हो, यूपीएससी हो, ठीक है, या फिर आप बैंकिंग के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, रेलवे एग्जाम्स की, सभी एग्जाम्स में ये कोड वैलिड है। इस कोड को अप्लाई करते हैं आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। सो, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था, आपसे यहीं पे लेता हूँ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।